Hello friends, welcome back to current affairs funda. और आज हम देखेंगे तीसरा लेक्चर हमारी Series में जिसका नाम है the Hindu current affairs MCQs. Okay friends, so please इस वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, okay, ताकि आपके जितने भी डाउट्स हैं और भी जो आने वाले क्वेश्चंस हैं वो क्लियर हो सकें। So let's get started. First question है friends, recently seen in news Amphan. ठीक है, अम्फन किससे रिलेटेड है? बेसिकली अभी न्यूज़ में आपने देखा होगा इस वर्ड को, अम्फन को, और ये बेसिकली किससे रिलेटेड है ये पूछ रहा है इस क्वेश्चन में। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है वो है साइक्लोन। Okay, तो इसका हम करेक्ट कॉन्टेक्स्ट देख लेते हैं कि जो करेक्ट कॉन्टेक्स्ट है वो ये है कि उड़ीसा और जो वेस्ट बंगाल है उसका जो तटीय राज्य जिस प्रकार ये, तो वहाँ पे जो साइको साइक्लोन है अम्फन है उसके जो मतलब सिम्टम्स है वो डेवलप होने लगे हैं। और वहाँ पे ये कहा गया है कि आने वाले समय वहाँ पे इवैक्यूएशन प्रोग्राम और जो एनडीआरएफ की टीम है वहाँ पे तैनात हो चुकी है, क्योंकि आने वाले समय इससे भी ज़्यादा इससे होने वाले कोई भी डिज़ास्टर वहाँ की जो प्रॉपर्टी, लैंड, ठीक है, इन सबको डिस्ट्रॉय ना कर पाए। बेसिकली साइक्लोन ये एक प्रकार का ट्रॉपिकल साइक्लोन है। ठीक है, इस साइक्लोन में क्या होता है कि बहुत ज़्यादा पूल ऑफ वाटर क्या होता है लैंड की तरफ जाता है, और लैंड की तरफ इतना जाता है कि आने वाले जो एक दो किलोमीटर है उसको भी हैम्पर कर सकता है लैंड से कनेक्टेड, यानी जो यहाँ पे ये तट होता है, ठीक है, इससे भी आगे पानी जाके निकल जाता है। ओके फ्रेंड्स, जिस प्रकार आप अगर थोड़ा बहुत ज्योग्राफी देखे होंगे तो उसमें एक कॉन्सेप्ट होता है कोरियोलिस फोर्स। तो जैसे अगर मान लीजिए ये भारत का नक्शा है तो ये यहाँ डेवलप होता है, इक्वेटर के थोड़ा ऊपर डेवलप होता है, और इक्वेटर पे सबसे ज़्यादा होती है कोरियोलिस फोर्स। जैसे जैसे इक्वेटर के दोनों साइड जाएंगे तो कोरियोलिस फोर्स कम होती है। तो भारत जैसे इक्वेटर के ऊपर है तो यहाँ जब जाते हैं तो ये क्या होता है, ये जो चक्रवात डेवलप होता है तो ये राइट डायरेक्शन में मूव करता है। तो ये यहाँ तो ठीक रहता है, सीधा रहता है, ठीक है, ये जैसे तमिलनाडु की तरफ रहता है, लेकिन ये और आगे आगे आते डेवलप होते होते ये राइट डायरेक्शन में मूव करता है। तो यहाँ वेस्ट बंगाल और उड़ीसा की तरफ आने की इसकी संभावना है, ये बताया जा रहा है इस पर्टिकुलर इसके कॉन्टेक्स्ट में। ठीक है, तो ये रिलेटेड है अम्फन जो कि एक साइक्लोन है। अब यहाँ एक चीज़ और समझने वाली है कि ये जो नेमिंग होती है, नेमिंग कैसे होती है, जो बेसिकली नेमिंग होती है ये आठ कंट्रीज़ देती हैं, जो कि आठ कंट्रीज़ हैं जो नॉर्थ इंडियन ओशन की आठ कंट्रीज़ हैं वो देती हैं, और हर एक कंट्री क्या होती है आठ नाम देती है। ठीक है, तो ये जो टोटल नाम हो जाते हैं ये चौंसठ नाम हो जाते हैं। तो इस प्रकार आपसे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि अम्फन जो नाम दिया गया है ये किस कंट्री के द्वारा दिया गया है। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा अम्फन दिया गया है थाईलैंड के द्वारा। ठीक है, ये भी आपको याद रखना है कि अम्फन नाम किसके द्वारा दिया गया है, ये दिया गया है थाईलैंड के द्वारा। ओके, प्लीज़ फ्रेंड्स हमारे चैनल पे इसको ये देखिए, आई बटन पे पूरी Series आपको मिलेगी जो कि current affairs लेक्चर से रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हाउ मेनी ट्राइबल ग्रुप्स, ठीक है, कित, ऐसे कितने ट्राइबल ग्रुप्स इंक्लूड किए गए हैं पर्टिकुलरली वनरेबल ट्राइबल ग्रुप्स के अंदर। ठीक है, जो पीवीटी होता है उसके अंतर्गत कितने ट्राइबल ग्रुप्स इंक्लूड किए गए हैं। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए 75। इसके अंतर्गत 75 ट्राइबल ग्रुप्स एंटर किए गए हैं या फिर इंक्लूड किए गए हैं। अब इसका कॉन्टेक्स्ट देख लेते हैं। इसका कॉन्टेक्स्ट ये है कि जो एक सहरिया ट्राइब है, कहाँ पे? मध्य प्रदेश में सहरिया ट्राइब है। ये एक पर्टिकुलरली वर्नेबल, वर्नरेबल ट्राइबल ग्रुप है, ठीक है, और ये इसका कॉन्टेक्स्ट यहाँ पे है, ठीक है। आप यहाँ, यहाँ से भी एक क्वेश्चन बन सकता है कि ये ट्राइबल ग्रुप कहाँ से बिलोंग करता है, तो ये मध्य प्रदेश से है। इसके कॉन्टेक्स्ट में ये कहा जा रहा है कि ग्रेन तो है नहीं है, लेकिन प-, फिर भी वहाँ पर जो एक परफेक्ट मैच मेकिंग चल रही है शादी के लिए, जो युवा तैयार हो रहे हैं, ठीक है, तो आने वाले समय में इनको, इनकी शादी भी नहीं हो पा रही है, और साथ ही साथ वहाँ जो फूड ग्रेन्स वगैरह ये जो उगाते थे या सोइंग सीज़न होता था या फिर हार्वेस्टिंग सीजन था, वो भी इस पैंडमिक के द्वारा हैम्पर हुआ है। तो यहाँ पे सिर्फ आपको दो तीन बातें याद रखनी है कि कितने ग्रुप होते हैं या कितने ट्राइबल ग्रुप होते हैं और ये सहरिया कौन से राज्य से रिलेटेड है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is correct with respect to neonatal mortality. तो अब हम यहाँ देख रहे हैं नियोनेटल मोर्टेलिटी, तो इसका मतलब ये होता है कि जो शिशु होता है, ठीक है, उसकी जो डेथ हो जाती है जस्ट आफ्टर उसके बर्थ के, तो ये कितने दिनों में अगर डेथ होती है तो उसे नियोनेटल मोर्टेलिटी के अंतर्गत बोला जाता है। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है वो option number A, death in of a newborn within first 28 days. अगर पहले 28 दिन के अंदर किसी भी शिशु की मृत्यु हो जाती है तो इस कैटेगरी में वो फॉल करता है, ठीक है, नियोनेटल मोर्टेलिटी। इसके अंतर्गत और भी कैटेगरी होती है, जैसे इन्फेंट मोर्टेलिटी होता है, ठीक है, उसके बाद होता है चाइल्ड मोर्टेलिटी और एक और होता है मैटरनल मोर्टेलिटी। तो जो इन्फेंट मोर्टेलिटी होता है वो होता है 1 ईयर के अंतर्गत, ठीक है, 1 ईयर के अं-, अंदर जितने भी शिशु की डेथ होती है पर 1000। चाइल्ड मोर्टेलिटी में होता है 5 साल के अंदर, ये भी होता है पर 1000। और ये जो होता है मैटरनल मोर्टेलिटी, यहाँ पे ये बोला जाता है कि जो मदर होती है उसकी डेथ हो जाती है, ठीक है, प्रेगनेंसी के दौरान, तो ये काउंट किया जाता है पर 1 लाख, ठीक है, पर 1 लाख इसे काउंट किया जाता है। तो ये चार बातें आपको इससे रिलेटेड याद रखनी है, ठीक है। अब देख लेते हैं इसका कॉन्टेक्स्ट। इसका कॉन्टेक्स्ट ये है कि एक नई टेक्निक है, ठीक है, उसे डेवलप किया गया है और इसका नाम है लीसा प्रोसीजर। तो बेसिकली लीसा प्रोसीजर का जो फुल फॉर्म होता है वो ये है कि लेस इन्वेसिव, ठीक है, सर सर्फैक्टेंट एडमिनिस्ट्रेशन, ठीक है, इसका नाम है लीसा। तो बेसिकली ये होता है इसलिए कि जो छोटे बच्चे होते हैं या इन्फेंट होते हैं उन्हें जो सांस लेने में प्रॉब्लम होती है, ठीक है, उससे रिलेटेड या फिर उनके लंग्स में कोई इन्फेक्शन होता है उससे रिलेटेड ये टेक्निक है। और अब ये टेक्निक मतलब जो अच्छे फ्रूटफुल रिजल्ट दे रही है और आने वाले समय में इससे आने कोई भी जो न्यूनेटल डेथ है वो नहीं होगी और यहाँ पे जो क्योर है, ठीक है, वो अच्छा खासा हो सकता है, ये बताया जा रहा है, क्योंकि ये जो ये रिजल्ट सील्ड कर रहा है वो काफ़ी इंकरेजिंग है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following has designed and developed, ठीक है, कि-, किसने मतलब डिजाइन भी किया है और डेवलप भी किया है किसे, light combat aircraft Tejas. Tejas basically एक भारत के द्वारा बनाया हुआ इंडिजिनस एयरक्राफ्ट है, ठीक है। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर ए और ऑप्शन नंबर बी। यहाँ पे फ्रेंड्स, यहाँ पे जो ये है ये ऑप्शन नहीं होना था, यहाँ पे होना था बोथ ए एंड बी, ठीक है। इसने डिज़ाइन किया है और इसने डेवलप किया है। Okay, अब इसका कॉन्टेक्स्ट लेते हैं। तो आन, आने वाले समय में 83 लाइट कॉम्बैट जो एयरक्राफ्ट है उसे भी हाई प्रायोरिटी पे खरीदेंगे कौन, एयरफोर्स, ठीक है, इंडियन एयरफोर्स और इंडियन आर्मी। तो बेसिकली ये दोनों जगह काम करते हैं, इंडियन एयरफोर्स में भी काम करते हैं और इंडियन नेवी में भी काम करते हैं, ठीक है। और आने वाले समय में इसे खरीदेगी जस्ट बिकॉज कि अभी जो डोकलाम में इशू चल रहा है, लेपू लेक में इशू चल रहा है, नेपाल से रिलेटेड इशू चल रहा है, तो उसे देखते हुए जो ए सी एम भदौरिया जी हैं उन्होंने ये कहा है कि आने वाले समय में जल्द से जल्द हम 83 लाइट कॉम्बैट जो एयरक्राफ्ट है उसे प्रिक्योर करेंगे। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है वो ये दोनों है, ए एंड बी है, ठीक है। आप यहाँ इसको ऑप्शन को करेक्ट कर लीजिएगा, ये बोथ ए एंड बी होगा। यहाँ पे डिज़ाइन किया गया है एरोनॉटिक डेवलपमेंट एजेंसी के द्वारा और इसने इसको डेवलप किया है हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड ने। Okay, नेक्स्ट क्वेश्चन है who is appointed as the additional जज of the Karnataka high court. तो बेसिकली यहाँ पे बात कही जा रही है जज की, तो सब दो तीन बातें आपको पता होनी चाहिए कि जो जज की अपॉइंटमेंट होती है वो किसके द्वारा होती है, प्रेसिडेंट के द्वारा होती है, चाहे वो किसी भी राज्य के हों, ठीक है, या फिर सी जे आई हो या फिर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो भी हो, वो सारी नियुक्ति किसके द्वारा होती है, प्रेसिडेंट के द्वारा होती है, ठीक है। तो यहाँ पे जो व्यक्ति बने हैं उनका नाम है कृष्णा भट्ट। ओके, तो अब इनका कॉन्टेक्स्ट देख लेते हैं। तो सेंटर ने अभी कुछ दिन पहले नोटिफाई किया है कि इन, इनका अपॉइंटमेंट, ठीक है, ये अपॉइंटमेंट इनका डिले हो गया था काफ़ी समय से, जस्ट बिकॉज कि इनके ऊपर एक कंप्लेंट थी तो और उसका जो पूरा वो था वो चल रही थी कार्रवाई, तो अब इनका जो है वो है क्या बोलते हैं अपॉइंटमेंट, वो फाइनलाइज हो गया है। तो आप यहाँ पे जजेस से रिलेटेड भी क्वेश्चन यहाँ पे एक्सपेक्ट कर सकते हैं इस पर्टिकुलर टॉपिक से। नेक्स्ट क्वेश्चन है recently seen in news USAID, okay, which is funding 200 ventilators to India is related to. Basically ये बोल रहा है ये यूएसएआईडी जो है ये बेसिकली ये कहाँ का ग्रुप है, ये एजेंसी, ये एजेंसी यूनाइटेड स्टेट्स की जो एड वाली कंपनी है वो है, ये यूएस से रिलेटेड है, ठीक है। तो ये भारत को आने वाले समय में 200 वेंटिलेटर्स देगी। ओके, तो अब हम ये देख लेते हैं ये जो यूएस की जो एक एजेंसी है, एजेंसी फॉर इंटरनेशनल डेवलपमेंट, ये यहाँ पे इसका फुल फॉर्म है agency for international aid and development, ठीक है। आप बोल सकते हैं एजेंसी फॉर इंटरनेशनल डेवलपमेंट भी बोल सकते हैं, एड एंड डेवलपमेंट भी बोल सकते हैं, जैसा आप बोले, ये पर्टिकुलरली यूएस की है, ठीक है। तो ये 200 वेंटिलेटर्स भारत को देगी, ठीक है, ताकि वो अपने जो पैंडमिक है उससे लड़ सके। जिस प्रकार भारत ने कुछ समय पहले उनको ड्रग पहुंचाया था अपने देश से, ठीक है, जब उन्होंने रिक्वेस्ट करी थी, उसी प्रकार अभी एक काउंटर उनको एक मतलब गेस्चर डोनाल्ड ट्रंप के द्वारा देखने मिल रहा है, ठीक है। और ये को ये एक दो महीने में डिलीवर हो जाएगा भारत के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कंसिडर द फॉलोइंग, ठीक है। राजीव गांधी किसान न्याय योजना is launch by Chhattisgarh government, ये फर्स्ट है। Second scheme will commence from twenty first May two thousand twenty. तो यहाँ पे आपको बताना है कौन सी स्टेटमेंट सही है। यहाँ पे जो स्टेटमेंट सही है वो है दोनों, ठीक है, बोथ ए एंड बी सही है। अब इसका कॉन्टेक्स्ट देख लेते हैं। तो जो 21 मई होता है वो राजीव गांधी की जो मतलब डेथ एनिवर्सरी उसके रूप में मनाया जाता है, ठीक है।
तो इसी दिन छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट ये स्कीम लॉन्च करेगी जो कि राजीव गांधी किसान न्याय न्याय योजना है, और ये है छत्तीसगढ़ के सीएम भूपेश बघेल। Okay, इन्होंने इसकी घोषणा की है। और बेसिकली ये पैडी, मेज, शुगर केन से रिलेटेड होगा, ठीक है, जहाँ पर डायरेक्टली अकाउंट में पैसे भेजे जाएंगे चार इंस्टॉलमेंट में, ठीक है। और भी जैसे इसके बारे में आगे आएगा तो हम आगे वाले लेक्चर्स में भी इससे रिलेटेड क्वेश्चंस इंक्लूड करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following year, यानी कौन से सन में एनजीटी को स्टैब्लिश किया गया था या एनजीटी स्टैब्लिश हुआ था। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है वो ऑप्शन नंबर डी 2010 में। अब एनजीटी का फुल फॉर्म होता है नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल, ठीक है। अब बेसिकली ये क्या देखता है, ये ये देखता है कि देश के अंदर जितने भी इन्वायरमेंटल रिलेटेड, ठीक है, अगर मान लीजिए कहीं पे कोई डिस्क्रिपेंसी है या फिर कोई उस नॉर्म को फॉलो नहीं कर रहा है या उससे रिलेटेड उस पर्टिकुलर एरिया में कुछ इन्फेक्शन हो गया, इन्फेक्शन इन द सेंस यहाँ फिर वहाँ के लोग हैम्पर हो रहे हैं just because of due to some environmental issues कि आप उस नॉर्म्स को फॉलो नहीं कर रहे, तो ये यहाँ पे क्या करते हैं, ये यहाँ पे उन पर बैन लगाते हैं। बैन लगाने के साथ साथ उन पे क्या करते हैं, फाइन्स लगाते हैं, ठीक है, और उसके बाद उन्हें रेगुलेट भी करते हैं, ठीक है, कि आपको आने वाले समय ऐसी ऐसी चीज़ें नहीं करनी है, या फिर गाइडलाइंस भी इशू करते हैं, ठीक है, और ये सरकार के द्वारा कहने पे भी ऐसी गाइडलाइंस इशू करते हैं। तो इसका कॉन्टेक्स्ट देखेंगे अगर, तो जो आंध्र प्रदेश में एक स्टेरिन स्टेरिन गैस लीक हुई थी, उसके बाद एनजीटी है उसने इंटरफेयर किया, ठीक है, और ये बोला कि आपको मतलब जो एक फर्स्ट पॉइंट ऑफ कंपनसेशन है वो पचास करोड़ रुपए का जमा कराना है, ठीक है, उसके बाद हम बाकी बातें करेंगे। तो उसने इसमें के काउंटर ने में कंपनी ने क्या किया, कंपनी ने केस फाइल किया और ये बोला ये कंपनसेशन बहुत ज़्यादा है। तो उसी कॉन्टेक्स्ट में ये बोल रहा है सुप्रीम कोर्ट कि हम मतलब जो एससी ये जो एनजीटी के ऑर्डर्स हैं उसको हम डिक्लाइन नहीं कर सकते या फिर उस पर कोई भी इंटरफेरेंस नहीं कर सकते, जस्ट बिकॉज ये उनकी होलसेल अथॉरिटी के अंदर मतलब लाई करता है। ओके, तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है वो ऑप्शन नंबर सी 2010 में स्टैब्लिश हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है रिसेंटली सीन इन न्यूज़, ठीक है, सर्बेरस, सर्बेरस बेसिकली रिलेटेड है किससे, ये पूछा जा रहा है यहाँ पे। तो बेसिकली एक प्रकार का कंप्यूटर वायरस है, ठीक है। तो इसका कॉन्टेक्स्ट है ये है कि सीबीआई ने अलर्ट किया अथॉरिटीज़ को फॉर मालवेयर थ्रेट। अब जैसे कोविड चल रहा है तो कोविड जब चल रहा है तो बहुत सारे जो लोग हैं वो जूम और डिफरेंट डिफरेंट ऐप्स का सहारा ले रहे हैं या मीडियम को यूज़ कर रहे हैं, लेकिन इसमें से ऐसे कुछ मीडियम्स ऐसे भी हैं जो उतने रिलायबल या ऑथेंटिक नहीं है, ठीक है। तो उससे क्या होगा, जो आपके इन्फॉर्मेशन होती है या फिर कॉन्फिडेंशियल चीज़ें होती हैं वो भी हैम्पर हो सकती हैं, यहाँ पे कहना है सीबीआई का, तो आप थोड़ा बच के रहिए। तो सीबीआई ने ये कहा है कि यहाँ पे एक बैंकिंग टॉर्जन की बात कही जा रही है, जो यहाँ पे कहा है रिलेटेड टू बैंकिंग टॉर्जन और ये सेरेबस, ठीक है, और ये बोला है कि ये ने एक इंटरपोल की मतलब लीड के द्वारा पता चला है और आने वाले समय हमें इस पर वर्क करना है ताकि इससे जो आईटी सिस्टम है कंट्री का वो थोड़ा मतलब इन्फेक्ट ना हो, क्योंकि कंट्री तो वैसे ही इन्फेक्टेड है इस पर्टिकुलर वायरस से। ओके, तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है वो है option number A, computer virus. Next question है which of the following is correct with respect to national disaster response force. तो एनडीआरएफ की हम बात करें, जैसे हमने फर्स्ट क्वेश्चन में देखा था अम्फन, ठीक है, अम्फन में क्या होता है कि सबसे पहले एनडीआरएफ रिस्पॉन्स करती है, ठीक है। एनडीआरएफ बेसिकली जो ये बना हुआ है, ये फोर्स बनी हुई है डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट ऑफ 2005 के अंतर्गत बनी हुई है, ठीक है। और इसके अंदर एक अथॉरिटी होती है, ठीक है, जिसे नेशनल डेवलपमेंट, अ, रिस्पांस अथॉरिटी बोलते हैं, और ये मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंतर्गत आती है। प्लस एनडीएमए के जो चेयरमैन होते हैं वो पीएम होते हैं, ठीक है। तो इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का अगर हम आंसर देखें तो यहाँ पे all of the above is the correct answer. अभी इसका जो कॉन्टेक्स्ट है वो ये है कि 41 एनडीआरएफ की जो टीम है वो डिप्लॉय कर दी गई है वेस्ट बंगाल और उड़ीसा में। जैसा मैंने आपको बताया वहाँ पे अभी चक्रवात आने की संभावना है और उससे बहुत ज़्यादा मतलब जा, जा, जन आपदा की जो लॉस हो सकता है वो हो सकता है। तो उस अब क्या हो रहा है, कुछ लोग ये भी बोल रहे हैं कि जो पैंडमिक के कारण लोग, लोग लॉकडाउन में हैं, तो ये जो अपने जो मतलब रेस्क्यू ऑपरेशंस होते हैं वो बहुत अच्छे से कर लेंगे, ठीक है। तो ये पूरे प्रिपेयर्डनेस की बात है कि आप कितना वेल प्रिपेयर्ड हैं, ठीक है। अगर मान लीजिए कोई चीज़ आनी है या फिर बहुत ही ज़्यादा डेंजरस है तो उसे आप मतलब रोक तो नहीं पाएंगे, लेकिन जो उसका इफेक्ट होगा या मिटिगेटिंग इफेक्ट होगा या उसका जो एंड रिजल्ट होगा उससे आप थोड़ा सा कर्टेन कर सकते हैं। ये जस्ट उसी का प्रिपरेशन है। ओके फ्रेंड्स, तो ये अम्फन से रिलेटेड है पूरा। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे 10 क्वेश्चन आज के। तो प्लीज़ आप अपने फीडबैक्स दीजिए कि आपको क्वेश्चंस कैसे लगे और ये हमारा जो कॉन्सेप्ट है ये कैसा लग रहा है। Okay, so bye bye, take care till we meet in our next video. तब तक आप हमारे चैनल पे एक पॉलिटी Series चल रही है उसे भी लाइक कीजिए, ठीक है, और प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ भी इसे शेयर कीजिए और स्टे ट्यून। ओके, और फीडबैक्स इज कंपलसरी, आप कमेंट बॉक्स में अपने फीडबैक ज़रूर देखिए। Okay, so bye bye, take care till we meet in our next video.